कोर्बा में बेती रात कुत्वाली थाना अंतरगत राताखार मुख्यमार्ग पर जबरदस्त सडग हाथसा हुआ रेट से भरे ट्रैक्टर ने एक चार पहिया वहन को ठोकर मार दी हाथसे में कारसवार साथ लोग घायल हो गए जिनमें दो महिला चार बच्चे और एक बालक शामल है लाख कोशिशों के बाद भी कोर्बा में रेट का अवैध कारूबार थमने का नाम नहीं ले रहा कडे नियम बनाने के बाद भी रेट का काला कारूबार जारी है जिसके कारण हाथसे भी हो रही है ऐसा ही कुछ बेती रात कोटवाली थाना अंतरगत राताखार मुख्य मार पर हुआ जहां रेट से भरे ट्रैक्टर ने एक कार को ठोकर मार दी हाथसे में कार सवार साथ लोग घायल हो गए हैं जिनमें दो महिलाएं, चार बच्चे और एक चालक शामिल है घटना के जानकारी मिलते ही कोटवाली पुलिस मौके पर पहुँची और घायलों को शहर के नीजी अस्पताल में भरती कराया जिनमें से दो महिलाओं के स्थती गंभिर बनी हुई है जिने आई सीउ में भरती किया गया है वही घटना को अंजाम देने के बाद ट्रक्टर चालक मौके से फरार हो गया है जिसके तलाश में पुलिस जुटी हुई है कोरबा से मनोज यादव की रिपोर्ट